लड़की जमशेदपूर की और लड़का धनबाद के बूली का दोना का धर्म अलग-अलग लेकिन दिल लगी दिवार से तो क्या कहने यही सब हुआ बुद्वार को धनबाद के रेजिस्ट्री ओफिस में हंगावा भी हुआ, हल्की मारपीट भी हुई फिर दोनों को पुलिस ले गई, बजरंग दल के लोगों ने शादी का पिरोद किया लड़का लड़की ने तो भरपूर चतुराई की, लेकिन उनका भांडा फूट गया दरसल लड़की जमशेदपूर की रहने वाली और घरवालों ने साक्षी थाने में उसकी गुमशूदगी की रिपोर्ट दज कराई है धनबाग वो चोरी छिप पे अपने प्रेमी के साथ शादी करने पहुँच गई थी प्रेमी भूली के निचितपूर में मेकैनिक का काम करता है बुदवार को जमशेदपूर के साक्षी के शिप पूरी कॉलनी की रहने वाली 19 वर्षय लड़की प्रेम विवा करने अपने प्रेमी के साथ दोपह है रेजिस्ट्री आफिस पहुँच गई इसकी भनक जब बजरंग दल के कारकरताओं को लगी तो वो लोग रेजिस्ट्री आफिस में पहुँच गए प्रेमी से पूरा मामला जानना चाह रहे थे लेकिन वो भर्मा रहा था इसके बाद उसकी हलकी बिटाई कर दी गई फिर तो पुलिस पहुँच गई लड़का लड़की दोनों को थाने ले गई बजरंग दल के लोग प्रेमी और उसके प्रेमिका से उसका नाम और पता पूच रहे थे लड़की बुरका पैन का रेजिस्ट्री आफिस पहुँची थी प्रेमी को धनबाद थाना और प्रेमी का को महिला थाना पहुचा दिया गया है संभावना है कि गुरुवार को जब लड़की के घरवाले धनबाद तोचेंगे तो अब आगे क्या होगा तै हो सकता है अभी तक लड़की के घरवाले जमशेदपूर से धनबाद नहीं पहुंचे है प्रेमी ने बताया कि वो मेकैनिक और एलेक्रिशन का काम करता है इस सिलसले में वो अक्सा जमशेदपूर जाता था चार-पास साल पहले वो ट्रेन में जमशेदपूर से आ रहा था ट्रेन में ही उसकी मुलाकात लड़की से हुई उस समय वो नाबालिक थी, वो अपने गाउ बिहार जा रहे थी ट्रेन में ही मोबाइल नम्बरों की अदला बदली हुई उसके बाद दोनों लगतार मोबाइल पर बात करते रहे पिछले दिनों लड़की ने प्रेमी को बताया कि वो घरवालों ने उसकी कही और शादी तै कर दी है फिर दोनों ने शादी करने का निर्ड़े लिया 11 अक्टूबर को ही लड़की घर से भाग कर प्रेमी के पास आ गए उसके बाद गुदवार को वो शादी करने रेजिस्ट्री ओफिस पहुँची थी और सारा भांडा फूट गया धन्मात सेव बेरो रेपोर्ट